नमस्कार, आप देख रहे हैं Dinman Times, मैं आपके साथ रंधीरा। कोरोना वायरस के बाद वायरल बुखार और डेंगू का कहर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो इसी मुद्दे पे हमारे साथ बातचीत करने के लिए डॉक्टर मुकेश मौजूद हैं। तो आइए जानते हैं कि डेंगू क्या है और डेंगू से बचाव के उपाय क्या हैं, कब प्लेटलेट्स चढ़ाने की जरूरत पड़ती है और इसके लक्षण क्या हैं।
देखिए, डेंगू जो है, जैसे अभी सब लोगों का फोकस कोविड पे और बाकी चीज़ों पे है, लेकिन अभी one of the major cause of morbidity and mortality dengue है।
जी।
और ये स्पेशली इसका इंसिडेंस बढ़ जाता है जब बारिश सीज़न ख़त्म चलता रहता है या ख़त्म होने वाला होता है और हर जगह पानी जमा होता है, तो उसी में डेंगू के मच्छर के पनपने की संभावना रहती है और वो स्प्रेड करता है और ये काफ़ी डेंजरस है, इसको लाइटली भी नहीं लेना है।
चलिए।
तो डेंगू के बारे में बेसिक चीज़ पहले जान लीजिए कि डेंगू होता क्या है। तो ये एक आरएनए वायरस है और ये ट्रांसमिट होता है थ्रू मॉस्किटो। मॉस्किटो में एड्स स्पीसीज है, वो ज़्यादा वही इसको ट्रांसमिट करती है और इसमें अलग अलग स्पीसीज भी होते हैं, जैसे एड्स एजिप्टिकस है जो कि काफ़ी कॉमन है, अलग अदर वेराइटीज़ भी कुछ है जो यहाँ पे कॉमन नहीं है लेकिन उनके थ्रू भी होता है। जनरली डेंगू में जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है फोर टू टेन डेज होता है और इनिशियल सिम्टम जो इसका है, इनिशियल सिम्टम Fever के साथ स्टार्ट होता है, उसके साथ साथ body ache, headache, back ache, muscle cramp ache, ये सब हो सकता है। बहुत सारे केसेस में ये माइल्ड इन्फेक्शन होता है जो अपने आप रिकवर कर जाता है, लेकिन कुछ केसेस में ये काफ़ी सीरियस होता है और जब dengue dengue haemorrhagic shock, haemorrhagic fever या डेंगू शॉक सिंड्रोम में कन्वर्ट हो जाता है तो वो काफ़ी लाइफ थ्रेटनिंग होता है। डेंगू में ये पहचानने का ज़रूरत है कि कब आपको हॉस्पिटलाइज होना है, कब आपको इन्वेस्टिगेट करना है और कब कौन सा मेडिसिन लेना है और कब आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन का ज़रूरत है। जनरली जो कोर्स डेंगू का होता है कि initial four to five days fever आता है, four to five days fever के बाद फोर टू फाइव डेज के बाद Fever सबसाइड कर जाता है। सिक्स डे जो होता है डेंगू में डेंजरस होता है और जनरली सिक्स डे को प्लेटलेट तेज़ी से गिरता है, तो सिक्स डे प्लेटलेट तेज़ी से गिरता है तो सिक्स डे में स्पेशल प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत होती है और सिक्स डे ही सबसे डेंजरस माना जाता है डेंगू Fever के लिए। जनरली सेवन्थ डे के बाद डेंगू रिकवरी स्टार्ट हो जाता है और टेन डेज में कंप्लीट हो जाता है। तो ये इसका लाइफ साइकिल है। अब इसमें हमें करना क्या है कि यदि हमें सिम्टम लगे तो पहले तो आप जाके टेस्ट कराइए, पहले कंफर्म करिए कि डेंगू है कि नहीं है। डेंगू के लिए अलग अलग टाइप के टेस्ट होते हैं। पहले होता है कि इनिशियल ट्वेंटी फोर आवर में या आफ्टर ट्वेंटी फोर आवर जो है एन एस वन एंटीजन हम लोग करते हैं, वो टेस्ट पॉजिटिव आता है। एंटीजन जब डिसअपियर करता है तब एंटीबॉडी डेवलप करता है, तो जिस स्टेज में कराते हैं उस पर डिपेंड करता है। यदि इसका सिम्टम है और टेस्ट पॉजिटिव है तो उस कंडीशन में कुछ जनरल प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है कि मेडिसिन तो खैर आप स्टार्ट करिए ही, प्लेटलेट काउंट मॉनिटर करना होता है और प्लेटलेट का ग्रेजुअली डिक्रीजिंग ट्रेंड होता है अप टू सिक्स डे। हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत तब तक नहीं होती है जब तक कि प्लेटलेट आपका पचास हज़ार से ऊपर है या एक लाख के ऊपर है, तो हॉस्पिटलाइजेशन का ज़रूरत नहीं है या कोई ब्लीडिंग मैनिफेस्टेशन नहीं हो रहा है। यदि लगता है कि कहीं ब्लीडिंग का चांसेज है, स्टूल का कलर ब्लैक हो रहा है, हाथ पैर पे रैशेज आ रहा है, रेड कलर का स्पॉट आ रहा है, और यदि प्लेटलेट का आपका डिक्लाइनिंग ट्रेंड है, डिक्रीजिंग ट्रेंड है और ये 50 के अराउंड आ रहा है, तब आपको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है। और प्लेटलेट ट्रांसफ्यूज़न का ज़रूरत तभी होता है जब प्लेटलेट काउंट बीस हज़ार से कम हो जाता है या उसके पहले जनरली। तो उस जनरली हमें करना क्या होता है कि पहले आप तो प्लेटलेट मॉनिटर करते रहिए, यदि कोई ब्लीडिंग मैनिफेस्टेशन नहीं है तो वेट करिए, सिक्स डे निकल जाएगा तो अपने आप प्लेटलेट इंप्रूव करना शुरू हो जाएगा। लेकिन यदि लगता है कि प्लेटलेट अलार्मिंग लेवल पे है और बाकी ये रैशेज आ रहा है, ब्लीडिंग हो रहा है, मेलिना हो रहा है, म्यूकोसल ब्लीड है, अदर ऑर्गन इन्वॉल्वमेंट का सिम्टम आ रहा है, अदर ऑर्गन इन्वॉल्वमेंट का सिम्टम है कि मान लीजिए आपका यदि लीवर इन्वॉल्व होता है तो जॉन्डिस डेवलप कर सकता है, लीवर एंजाइम बढ़ सकता है। जनरली इसमें कैपिलरी लीकेज होता है और इस कैपिलरी परमेबिलिटी के चलते सेरोसाइटिस होता है। सेरोसाइटिस के चलते क्या होता है कि पेट में पानी जमा हो जाता है, चेस्ट में पानी जमा हो जाता है। तो ये सब चीज़ है इंडिकेट करता है कि आप सीवियर डेंगू की तरफ बढ़ रहे हैं।
हम्म।
उस कंडीशन में आपका प्रॉपर ट्रीटमेंट करने का ज़रूरत है। ट्रीटमेंट वाले पार्ट पे आते हैं तो ट्रीटमेंट मेनली सपोर्टिव होता है, सिम्टोमेटिक होता है। इनिशियल स्टेज में एंटीबायोटिक देना चाहिए। एक चीज़ का स्पेशली ध्यान रखना है डेंगू के टाइम में कि कोई भी एनाल्जेसिक ना लें। आइब्रूफेन हो गया, सिक्लोफेनाक हो गया, डिक्लोफेनाक हो गया, जो भी दर्द की दवाई है उसको कभी भी ना लें।
उसका अवॉइड करें।
हाँ, अवॉइड करें और स्ट्रिक्टली अवॉइड करें। यदि आपको Fever आता है तो सिर्फ पैरासीटामोल ही लें और इस सीज़न में सबको भी यही एडवाइस करना है कि पैरासीटामोल के अलावा Fever के लिए कोई और दूसरा मेडिसिन ना यूज़ करें। यदि आपको डेंगू हो चाहे अदर वायरल fever भी हो, उस कंडीशन में भी होता क्या है कि कई बार डेंगू का Fever पैरासीटामोल से कम नहीं होता है, उसके चलते लोग analgesic like Combiflam, aceclofenac, diclofenac, ibuprofen ये सब ले लेते हैं।
जी।
ये क्या करता है कि गैस्ट्राइटिस तो करता ही है, वो सिम्टम को तो एग्रीवेट करता ही है, आपका प्लेटलेट को सडनली गिरा देगा और ब्लीडिंग का चांसेस बढ़ जाएगा।
जी।
तो इस चीज़ का खासकर ध्यान रखना है। और दूसरा रोल आता है फ्लूइड रिससिटेशन का। जो जनरल यदि माइल्ड सिम्टम है, यदि हम लोग पेशेंट को घर पे मैनेज कर रहे हैं तो उसमें है कि पेशेंट को इंकरेज करते हैं कि फ्लूइड आप ज़्यादा लें, इलेक्ट्रल पाउडर, ओ आर एस ये सब होता है उसका इंटेक बढ़ा दें, जूस ये सब लें। हाइड्रेशन मेंटेन करना है, हाइड्रेशन सबसे इम्पोर्टेंट होता है।
हॉस्पिटलाइज पेशेंट में जहाँ पे जो ज़्यादा फ्लूइड डिफिशियंट है, उनका हेमाटोक्रिट बढ़ा हुआ है, बाकी सिम्टम कैपिलरी लीकेज का मिल रहा है, तो उसमें हम लोग एग्रेसिव होकर फ्लूइड मैनेजमेंट करते हैं।
जी।
रिकमेंडेशन है कि यदि स्टार्टिंग में हम लोग five to seven M L per K G per hour के हिसाब से फ्लूइड देते हैं एक दो घंटे के लिए, उसके बाद उसको कम करके three to five M L per K G per hour के हिसाब से दे सकते हैं।
जी। जी।
बाद में मेंटेनेंस के लिए one to three one to three M L per hour per K G per hour के हिसाब से फ्लूइड मेंटेन करना चाहिए, मेंटेनेंस रखना चाहिए।
कर देना
एम होना चाहिए कि यूरिन आउटपुट मेंटेन रहे, urine output point five M L per K G body weight per hour से ज़्यादा हो, या यदि ऐसे पेशेंट मॉनिटर कर रहे हैं तो हर फोर टू सिक्स आवर में यूरिन पास करें।
चाहिए।
इसके अलावा यदि बाकी सिस्टम इन्वॉल्वमेंट का सिम्टम है तो फिर उस हिसाब से उसको ट्रीट करिए।
सर, इसके लिए संदेश क्या देना चाहेंगे, क्योंकि जब डेंगू हो जाता है तो लोग काफ़ी डर जा रहे हैं।
देखिए, कहें कि डेंगू यदि आप प्रॉपर ट्रीटमेंट करते हैं, एनाल्जेसिक एब्यूज़ नहीं करते हैं, तो मैक्सिमम केसेस में सेल्फ लिमिटिंग होता है, अपने आप सबसाइड कर जाता है।
जी। जी।
तो बस आपको अंडर मेडिकल सुपरविज़न रहना है, रेगुलर प्लेटलेट चेक कराते रहना है, हाइड्रेशन मेंटेन करना है, और यदि जहाँ लगे कि नहीं अब सिम्टम बढ़ रहा है या डिट्रेशन का चांसेस है, वहाँ पे एडमिट होकर ट्रीटमेंट कराइए।
जी।
पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए और इसका ध्यान रखना है।
डरने की जरूरत। तो देखा आपने, डॉक्टर साहब ने बताया कि डेंगू क्या है और विस्तार से उन्होंने बताया कि इससे बचाव कैसे अपनाएं और कब उन्हें एडमिट कराने की ज़रूरत पड़ती है। फिलहाल Dinman Times को आप सब्सक्राइब करें, आप अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक करें और ट्विटर पे देख रहे हैं तो फॉलो करें और इंस्टाग्राम, टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ें।